हेलो दोस्तों, बहुत सारे भाई का मुझे कमेंट आया है, वो लोग मुझे कमेंट करके बोला है भैया आप डबल टेकर का बारे में वीडियो लेके आओ। तो ये डबल टेकर है Poco X3 Pro, और इस आईसी को कैसे निकालना चाहिए, कैसे बैठाना चाहिए, ए टू जेड दिखाएगा इस वीडियो में आपको। आईसी जहाँ पे रहता है इसका ऊपर का जो कवर है, आप चाहे तो इसी तरह निकल के आईसी को निकल सकता है। ऐसे निकलने जाएगा तो थोड़ा क्रिटिकल है और हर एक काम सक्सेस नहीं होता है, ठीक है ना। तो सबसे अच्छा होगा थोड़ा सा टीना को काट के ना आप आईसी को निकालो, ठीक है, क्योंकि आसान होगा ना, फिर थोड़ा सा एरिया मिल जाएगा ब्लेड घुसाने के लिए। नहीं तो इसी तरह से भी आईसी निकल जाता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि आईसी नहीं निकलता, आईसी निकल जाता है, लेकिन इसमें ज़्यादा रिस्क होता है और हर एक काम आपका सक्सेस नहीं होगा। और सबसे मेन बात क्या है, कौन सा ब्लेड यूज़ करना चाहिए इस आईसी को रिमूव करने के लिए, क्योंकि हमने भी ट्राई किया है हर एक ब्लेड से, हर एक ब्लेड से ये काम सक्सेस नहीं होता है। हर एक ब्लेड से आपका ये काम कभी भी सक्सेस नहीं होगा। तो कौन सा ब्लेड यूज़ करना चाहिए, और ये जो वीडियो है मैंने स्पीड नहीं किया है, जैसे लाइव हो रहा है, ठीक है ना। मान लीजिए ये वीडियो लाइव हो रहा है, वॉइस तो हम बाद में दे रहे हैं, लेकिन वीडियो जो है ये वीडियो लाइव है, ठीक है, देख लो, थोड़ा सा भी मैंने स्पीड नहीं किया। तो ये टीना काटने के लिए भी थोड़ा सा सावधानी से काटना पड़ेगा, क्योंकि टीना का आसपास में बहुत सारे छोटा छोटा कैपेसिटर रेजिस्टेंस रहता है, तो थोड़ा सा ध्यान से इसको निकालो। और अभी आते हैं माइक्रोस्कोप में, है ना, आपको दिखाएगा। सबसे पहले ब्लेड कौन सा यूज़ करें, यहाँ पे देखो ऐसा ब्लेड होना चाहिए, बहुत ही हल्का पतला होना चाहिए, यहाँ पे देखो इस तरह, ठीक है। अगर हार्ड ब्लेड रहेगा तो फिर आपका ऐसे ख़राब होगा हंड्रेड परसेंट। ऊपर का जो रैम है ये तो हार्ड ब्लेड से निकल जाएगा, किसी भी ब्लेड से निकल जाएगा ऊपर का रैम, लेकिन इसके नीचे जो सीपीयू रहता है ये बहुत ही पतला रहता है और बहुत ही हल्का है सीपीयू। तो साइड का जो ग्लू है, पहले ग्लू को कट कर लीजिए, किसी किसी फ़ोन में ग्लू नहीं रहता है।
और सीपीयू जो है ना, ये बहुत ही पतला हल्का रहता है, तो इसलिए आपको जो ब्लेड है ना, ये ब्लेड बहुत ही हल्का होना चाहिए। अगर हार्ड ब्लेड रहेगा तो फिर सीपीयू आपका डैमेज होगा हंड्रेड परसेंट। ट्राई करके देख लो। और आईसी लगाने का बाद में कहाँ पे चेक करना चाहिए आपको, आपका आईसी सही है कि नहीं है, आपको मीटर से ही मालूम चल जाएगा। मेरा वीडियो देखो, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको, हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि गलतियाँ हमने भी किया है बहुत सारे, ऐसा कोई बात नहीं है कि हमने गलतियाँ नहीं किया है। गलती करेगा तब जाके ना कुछ होगा, जब तक गलती नहीं करेगा तब तक कुछ भी नहीं होगा। लेकिन कोशिश करते रहो, हार नहीं मानना है जब तक सक्सेस नहीं होगा। मेरा हाथ में भी बहुत सारे अनसक्सेस हुआ है, ऐसा कोई बात नहीं है कि मेरा हर एक काम सक्सेस हुआ, बहुत सारे। तो ये करते करते मुझे इतना तक समझ में आ गया है कि भाई इसमें जो ब्लेड चाहिए ये बहुत ही हल्का पतला होना चाहिए, तब जाके आपका काम सक्सेस होगा। और कहाँ पे चेक करना चाहिए, क्या क्या चीज़ चेक करना चाहिए इसमें। ऐसे तो आपने सही से निकल दिया, सही से बैठा भी दिया है, फिर देख रहे हैं आपका काम नहीं हो रहा है, तो फिर आपने क्या किया, एमएमसी को भी निकल दिया, पावर आईसी को भी निकल दिया। ऐसे करने से नहीं होता है, आपको चेक करना चाहिए मेरा सीपीयू जो है ये ओके है कि नहीं है। ऐसे निकलना बैठाना ये बड़ा बात नहीं होता है, आपको चेक करना भी चाहिए, है ना। क्योंकि आपको मालूम भी नहीं चल रहा है ना आईसी ख़राब है बोल के। आपको तो लग रहा है भाई मैंने तो आईसी सही से निकल दिया है, सही से बैठा भी दिया है, फिर सेट ऑन क्यों नहीं हो रहा है। अरे भाई आपने तो चेक ही नहीं किया है, आपका आईसी शॉर्ट भी हो सकता है, है ना। और मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ, आप लोग आईसी को शॉर्ट कर दे रहा है। अगर आपका फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है तो आपका जो आईसी है, सीपीयू है, ये शॉर्ट हो जा रहा है, इसका वजह से ऑन नहीं हो रहा है। आपका आईसी तो सही से निकल रहा है, सही से बैठा भी रहा है, लेकिन सेट ऑन नहीं हो रहा है।
तो इसका मतलब आपका आईसी शॉर्ट हो रहा है। क्यों शॉर्ट हो रहा है? क्योंकि आपने ब्लेड जो है ना, ये थोड़ा हार्ड ब्लेड यूज़ किया है, इसके वजह से आपका आईसी शॉर्ट हो रहा है, या तो ज़्यादा हीट दिया इसके वजह से आईसी शॉर्ट हो रहा है, ठीक है। तो मैंने कहाँ पे कितना हीट रखा, कितना एयर रखा, आपको हर एक चीज़ स्क्रीन में देख रहा है। अगर आपका पास में ये सेम ब्लोअर नहीं है, दूसरा ब्लोअर है तो भी हो जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है। आपका पास में अच्छा ब्लोअर ही होना चाहिए, ठीक है। आपका पास में चाइनीज़ ब्लोअर भी होने से हो जाएगा, लेकिन अगर आप चाइनीज़ ब्लोअर से काम कर रहे हैं तो आपका ब्लोअर का जो हीट है ये 360 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें जो हीट है ना वो ज़्यादा निकलता है, इसका वजह से आपका प्रॉब्लम होता है। और आपका ब्लोअर का जो नोजल है ना वो 10 एम एम का होना चाहिए। आगे का जो कैप है ये 10 एम एम का होना चाहिए, छोटा कैप से प्रॉब्लम होता है, ठीक है। ये ऊपर का तो रैम निकल जाता है बहुत ही आराम से, और मेन बात सीपीयू को निकलना, और इसमें ज़्यादा हार्ड ब्लेड यूज़ मत करो, ठीक है। और ज़्यादा प्रेशर भी नहीं देना है। ये सब कैपेसिटर को निकल दो, ये हम बाद में लगा देंगे, है ना। पहले आईसी को सही से निकलते हैं। ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, थोड़ा सा टाइम लगे लगने दो, ऐसा कोई बात नहीं है कि 2 मिनट 3 मिनट ही रखना पड़ेगा उसके बाद आईसी ख़राब हो जाएगा, ऐसा कुछ भी बात नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, और ब्लेड जो है ये बहुत ही हल्का पतला वाला चाहिए आपको। और मेरा जो ब्लोअर का हीट अभी चल रहा है 370, ये क्विक का है। तो ऐसे किस तरह निकल गया आपने देख लिया।
अभी ये बोर्ड में जो ब्लैक पेस्ट देख रहे हैं आप, इसको आयरन से धीरे धीरे करके साफ करें, ज़्यादा हड़बड़ी नहीं, ठीक है। पहले ऊपर का जो रंग थोड़ा बहुत लगा है उसको अच्छे से साफ कर लीजिए, फिर ब्लोअर और आयरन दोनों को एक साथ में आपको यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपका पास में चाइनीज़ ब्लोअर है तो इस टाइम आप आयरन का साथ में जो ब्लोअर यूज़ करेंगे, ब्लोअर का जो हीट है वो लगभग 180, 190 इस तरह होना चाहिए ब्लोअर का हीट। और आयरन का जो हीट है इस टाइम मेरा 335 है, ठीक है। और मेरा क्विक ब्लोअर का अभी हीट चल रहा है 170। ऐसा कोई मैकेनिक अभी तक पैदा नहीं हुआ है एक बार में काम को सक्सेस करे। हर एक एक से बढ़कर एक मैकेनिक का शुरू शुरू में 2 4 5 तो ख़राब हो गई, तो इसका वजह से आप लोग डरो मत, आप लोग ट्राई करते रहो जब तक सक्सेस नहीं होता है। जब तक सक्सेस नहीं होता है अपना काम तब तक ट्राई करते रहो। जिस दिन सक्सेस होगा ना उस दिन फिर ये सब मतलब बच्चों का खेल जैसा लगेगा आपको। समझ गए ना मेरा बात को? जिस दिन सक्सेस होगा, जब तक सक्सेस नहीं होगा तब तक लगेगा कि भाई ये तो बहुत ही बड़ा काम है, बहुत ही बड़ा काम है, बहुत ही बड़ा काम नहीं है मेरे भाई, ट्राई करो। और ब्लेड जो है ये बहुत ही हल्का पतला होना चाहिए, ठीक है। और ये जो आईसी का आसपास में जो भी ग्लू देख रहा है, आप लोग चाहे तो ब्लोअर और आयरन एक साथ जोड़ के इसको साफ कर सकता है, नहीं तो कटर से आप लोग साफ कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे। ऐसा कुछ भी रूल्स नहीं है कि आयरन से ही साफ करना पड़ेगा, आपको जैसे अच्छा लगे आप जैसे कर सकते हैं उसी तरह करो।
कोई भी रोकने वाला नहीं है, कोई भी टोकने वाला नहीं है, क्योंकि आप अपना दुकान में कर रहे हैं काम, जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। अगर कटर से अच्छा लगता है तो कटर से करो। मेन बात क्या होता है, इसी को साफ करना होता है मेन बात, ठीक है ना। किसी किसी फ़ोन में बहुत ही जल्दी साफ हो जाता है, किसी किसी फ़ोन में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे मेरा इस वीडियो लगभग एक घंटा हो गया ना, मैंने बहुत सारे फ़ोन को बनाया है, लगभग थर्टी फाइव मिनट फोर्टी मिनट में हो जाता है। तो हर एक फ़ोन में सेम जैसे नहीं होता है, किसी किसी फ़ोन में देख लेना ऐसी का बाहर में बहुत सारे ब्लैक पेस्ट निकल के आ जाता है, किसी किसी फ़ोन में थोड़ा सा भी नहीं निकलता है। तो इसलिए ये बोलना मुश्किल है कि इसमें कितना गम लगा है, है ना। तो आप लोगों ने कितना ख़राब किया कमेंट करो, बोलो मुझे, और मैंने कितना ख़राब किया है आपको भी रिप्लाई करेगा। लेकिन आप लोग सच्ची बात बोलना, ठीक है, आपने कितना ख़राब किया डबल डेकर को, क्योंकि ये जो फ़ोन दुकान में जब आते हैं ये डेट में नहीं आता है, ठीक है ना, कभी भी डेट में नहीं आता है। डेट मतलब तो बिल्कुल ख़राब है ना, डेट में नहीं आता है। ये क्या होता है आप सभी को तो मालूम ही है, इसका जो बल्ब वगैरह है ये छोड़ देते हैं, एक दूसरे से छोड़ देते हैं जॉइन को, इसके वजह से ये फ़ोन ऑन नहीं होता है। फिर हम लोग क्या करते हैं, इसी को निकलते हैं, दोबारा रिसोल्डरिंग करके बॉल बना के उसी को बैठाता है, है ना, तब जाके ना ये फ़ोन ऑन होता है। तो इसका मतलब मोबाइल में कहीं पे भी ख़राबी नहीं होता है, इसका जो सोल्डरिंग जॉइन है ये छोड़ देते हैं, इसका वजह से ये फ़ोन ऑन नहीं होता है, है ना। तो आप लोगों ने तो सही से बॉल भी बनाया, सही से भी जोड़ दिया, सही से बैठाया, फिर भी सेट ऑन नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब अपना हाथों से डेड हुआ है ना। तो मुझे सच से बताना, मुझे सच में कमेंट करके बोलना आपने कितना ख़राब किया है। ऐसा कोई माइके नाल तो है ही नहीं कि एक बार में सक्सेस करे। हाँ हो जाता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि एक बार में सक्सेस होता है, होता है। लेकिन मैंने शुरू में जब फर्स्ट टाइम काम किया था, फर्स्ट डबल डेकर को बनाया था, एक बार में सक्सेस हुआ था, ठीक है ना। लेकिन उसके बाद मेरा बहुत सारा सेट ऑन भी नहीं हुआ, बहुत सारा सेट ख़राब भी हो गया। तो आपने इसी तरह कैसे कितना ख़राब किया है।
अगर नहीं किया फिर भी मुझे कमेंट करके बोलो, अगर ख़राब किया तो फिर भी मुझे कमेंट करके बोलो, मुझे भी अच्छा लगेगा, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा, है ना। क्योंकि आप लोग शेयर कर रहे हैं, अपने बात को शेयर कर रहे हैं, दूसरे भाई भी देख रहे हैं कमेंट को, तो उनको भी काफ़ी कुछ आइडिया आ जाएगा कि हाँ भाई ये काम करने से मोबाइल डेड भी होता है, ठीक है ना। और जो सिंगल आईसी होता है वो तो एक बार में सक्सेस होता है, आप बात नहीं करते हैं। सिंगल आईसी एक में सक्सेस होता है। और मैंने अभी तक सैमसंग में ट्राई नहीं किया है, दो चार पीस मदरबोर्ड लेके आया है पुराना वाला जो ख़राब है, उसी में ट्राई करेगा। जब फिर टाइम मिल, मिलेगा उस टाइम करेगा, है ना। फिर आपका सामने भी लेके आएगा वीडियो। ट्राई नहीं करने से तो नहीं होगा ना, ट्राई तो करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग का पास इतना पैसा भी नहीं है और हम लोग का पास में उतना टाइम भी नहीं है किसी का दुकान में जाके बैठ या तो कहीं पे जाके क्लास ज्वाइन करे, ऐसा टाइम भी नहीं है, इतना पैसा भी नहीं है, है ना। तो हम एक दूसरे के साथ बात करके कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल सकता है। जैसे मैं हर वीडियो में बोलते रहता हूँ भाई मेरा गुरुजी कोई भी नहीं है। आप लोग बहुत सारे मुझे कमेंट करके बोलते हैं भाई आपका गुरु कौन है, गुरु कौन है। मेरा गुरु कोई भी नहीं है भाई, मेरा लोग है। आप लोग से मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, आप लोग आंसर करते हैं, तो मेरा गुरु आप लोग को हो गया ना। और आईसी निकलने के बाद में आईसी को ध्यान से देख लो, कहीं पे आईसी फाट तो नहीं गया। कभी कभार आईसी फाट भी जाता है, आपने देखा होगा, ध्यान से देखना। अगर आईसी फाट जाता है तो उसी टाइम उसको मतलब छोड़ दो और आगे काम करने का दरकार नहीं है। आईसी अगर थोड़ा सा भी फाट जाता है तो उसी टाइम आईसी को छोड़ दो, ठीक है। और टाइम लगा के कुछ फ़ायदा नहीं है आपका। और आईसी का ऊपर में जो ब्लैक पेस्ट है यहाँ पे देखो, इसको आप लोग चाहे तो कटर से भी निकल सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि आयरन से ही निकलना पड़ेगा। जैसे आपको अच्छा लगे, मेरा हर एक बात वही होगा, जैसे आपको अच्छा लगे उसी तरह करो, ठीक है। अगर मेरा जैसा करना चाहते हो तो मेरा आयरन का हीट अभी है थ्री थर्टी फाइव और ब्लोअर का हीट है वन सेवेंटी, ठीक है ना। अगर आप कटर से इसको करने का तो इस टाइम आपको ब्लोअर का हीट मिनिमम रखना पड़ेगा थ्री थर्टी।
ठीक है ना। थ्री थर्टी रख के आपको ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करना है, धीरे धीरे करके करना है। करेगा तो आपका आईसी में खुरच लग जाएगा और ज़्यादा हीट देगा तो आईसी आपका डैमेज भी हो जाएगा, ठीक है ना। ज़्यादा हीट इसलिए नहीं देना है। आयरन का हीट थ्री थर्टी फाइव और ब्लोअर का हीट है वन सेवेंटी। ये क्विक का मेरा ब्लोअर का। अगर आपके पास में चाइनीज़ ब्लोअर है तो लगभग आप लोग एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, टू हंड्रेड तक रख सकता है, ठीक है ना। हाँ, क्विक का हीट थोड़ा कम ही निकलता है, लेकिन चाइनीज़ का हीट ज़्यादा निकलता है। फिर भी आपको मैंने किया है मेरा चाइनीज़ ब्लोअर से, तो इसलिए हम बोल रहे हैं आप लोग कम करके भी देख सकता है। ऐसा कोई बात नहीं है कि आपको टू हंड्रेड हीट में रख के करना पड़ेगा। तो पहले थोड़ा सा कम करके चेक करो क्या मेरा काम हो रहा है। अगर हो रहा है तो सही है, अगर वन फिफ्टी में हो रहा है काम तो सही है, वन फिफ्टी में रख के करो। हर एक को कॉपी करना नहीं पड़ता है, ठीक है ना। कि हम इतना में कर रहा है, ये इस चीज़ में कर रहा है, ये टेबल में बैठ के कर रहा है, ये चेयर में बैठ के कर रहा है, हम भी इसी तरह करेगा तो नहीं होगा ना, क्योंकि अपना वहाँ का सेटअप अलग होगा, मेरा यहाँ का सेटअप अलग है, ठीक है ना। तो इसलिए ट्राई करो, ट्राई करो, ऑटोमेटिकली मालूम चल जाएगा कितना रख के करना है, कितना रख के नहीं करना है, ठीक है ना। और ये जो वीडियो है ये हो गया एक घंटा का लगभग। तो मुझे इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे सुबह छः बजे उठना पड़ा, क्योंकि मैंने अभी तक छः बजे कभी भी नहीं उठा है। मैं नौ बजे का बाद में उठता हूँ, ठीक है ना, सुबह नौ बजे का बाद में, और ग्यारह बारह बजे मैं ज्वाइन करता हूँ दुकान में जाकर। तो आप लोगों के लिए आज मुझे थोड़ा जल्दी उठना पड़ा, क्योंकि मेरा जो एडिट है ये मोबाइल से करना पड़ता है। हाँ, कंप्यूटर से मुझे आता नहीं है कैसे एडिट करे नहीं करे, मोबाइल से थोड़ा बहुत आता है तो हम इसी तरह करते हैं। तो आप लोगों के लिए इस वीडियो बनाने के लिए मुझे लगभग अभी तीन घंटा टाइम लग रहा है, तीन चार घंटा टाइम लग रहा है सिर्फ एडिटिंग करने में, वॉइस देने में। तो लाइक तो बनता है, कमेंट भी बनता है, है ना। अच्छा लगे बुरा लगे जैसे भी लगे, हम ये नहीं बोलते हैं कि भाई अच्छा कमेंट करो अच्छा कमेंट करो। आपको अगर कहीं पे फॉल्ट मिल रहा है तो कमेंट करो, हम देखना चाहते हैं आप लोग क्या क्या बोलते हैं, क्योंकि आप लोग कुछ बोलेगा तब जाके मुझे कुछ समझ में आएगा। अगर आप लोग नहीं बोलेगा तो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। ये जो काम हम कर रहे हैं, आपको जो दिखा रहा है, शायद हो सके हम इसमें गलत है, है ना। ऐसा तो बात नहीं है कि हम इसी में सही है, हो भी सकता है इसमें हम गलत है, क्योंकि हम लोगों को मिलजुल के चलना पड़ेगा। मिलजुल के आप लोगों से, आप लोगों का साथ में चलना पड़ेगा मुझे, क्योंकि मेरा गुरुजी है ही नहीं, कोई भी नहीं है गुरु, समझ गए ना मेरा बात को। तो दोस्तों मैंने देखा अभी तक अगर इस आईसी के अंदर में जो चार कैपेसिटर रहता है ना, अगर दो तीन चार चारों का चार अगर नहीं भी रहता है ना, फिर भी फ़ोन चलता है, कुछ दिक्कत नहीं होता है। जैसे यहाँ पे देखो दो कैपेसिटर निकल गया है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उसी को लगाना पड़ेगा दोबारा। अगर आपका पास में है तो आप लगा दो, अगर नहीं है छोड़ दो, कुछ बात नहीं है, ठीक है। अगर है तो लगा दो फिर अच्छा है, ठीक है। तो ये सब आयरन से ही साफ होता है, आपने देखा है ना। आप लोग चाहे तो कटर से साफ कर सकता है। मेन बात मैंने क्या बोला था आपको उस टाइम, कहाँ पे चेक करें कि ये फ़ोन ऑन होने का लायक है क्या नहीं। आज हम इसमें इतना बता रहा है, आईसी लगाने का बाद में यहीं पे चेक करने से आपका फ़ोन ऑन होगा या तो नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद हम जब भी नेक्स्ट टाइम किसी डबल टेकर का वीडियो लेके आएगा या तो एक्स थ्री प्रो का ही वीडियो लेके आएगा, तो उस टाइम हम बता देंगे आपको आईसी में कहाँ पे चेक करें, क्योंकि आईसी साफ करना और रिवॉल्व करना ये काफ़ी लंबा प्रोसेस है, है ना। तो इससे पहले अगर हम लोगों को मालूम चल जाए कि आईसी ख़राब है क्या अच्छा है, तो फिर ये इसमें इतना टाइम इन्वेस्ट और नहीं होगा, है ना। तो आपके लिए ये नेक्स्ट वीडियो में लेके आएगा, ठीक है। आईसी में कहाँ पे चेक करें डायरेक्टली। अभी आपको दिखाएगा आईसी लगाने का बाद में कहाँ पे चेक करना है, ठीक है ना। ये जो सीपीयू है, इस सीपीयू को लगाने का बाद में कहाँ पे चेक करना चाहिए कि सेट ऑन होगा कि नहीं होगा। अभी मेरा आयरन का ये जो हीट है ये 335 है।
हर बारी नहीं करना है, प्यार से धीरे धीरे रिलैक्स होके करना है, ठीक है। अगर आपका पास में टाइम है एक घंटा जैसा तो मेरा वीडियो देखते रहो, अगर टाइम नहीं है तो यहीं पे छोड़ दो, क्योंकि मेरा जो काम है ये टाइम बर्बाद करने वाला काम नहीं होता है, ठीक है। ज़्यादा प्रेशर नहीं, ठीक है, हल्का हाथों में करना है। ज़्यादा प्रेशर देने से आपका आईसी में खरोच भी लग जाने का डर रहता है, ठीक है ना। टिश्यू पेपर से साफ कर लीजिए, अच्छा रहता है, नहीं तो कॉटन का कपड़ा लीजिए, ठीक है। और मैंने यूज़ किया है डुको थिनर, काफ़ी अच्छा होता है डुको थिनर। तो दोस्तों यहाँ पे देख लो, थोड़ा बहुत साफ सुथरा हो गया है ना। यहाँ पे देखो कहीं पे भी कुछ भी खरोच नहीं है। और आईसी का चारों तरफ निकलने के बाद में एक बार चेक कर लो आईसी के चारों तरफ, ठीक है। अगर आईसी कहीं पे फट गया या तो फूल गया है तब जाके आपका फ़ोन नहीं बनेगा, ठीक है ना। ये चीज़ देखना। और मैंने न्यू कैमरा लेके आया, आपको तो बोलना ही भूल गया। ये कैमरा का देखो पिक्चर कैसा लग रहा है आपको, अच्छा लग रहा है। एक्चुअली न्यू कैमरा नहीं है मेरा, जो कैमरा वही है, एक्स्ट्रा लेंस लेके आया। मेरा माइक्रोस्कोप को जो है ना उसको हटा दिया है, क्योंकि मैं तो आँख लगा के देखता भी नहीं हूँ, तो उसको रख के क्या फ़ायदा, तो उसको मैंने हटा दिया है। आ, सिर्फ एक्स्ट्रा लेंस लेके आया, उसी कैमरा को लगा दिया, ठीक है ना। अच्छा है ना अभी देखो तो, मुझे तो लग रहा है अच्छा है। जो आग लगा के देखते हैं उसके लिए माइक्रोस्कोप है। तो दोस्तों इतना बड़ा लंबा वीडियो आप लोगों को तो शायद बोरिंग लग रहा होगा। <laughs> मुझे भी लग रहा है यार, इतना मतलब कब से एडिट कर रहा है, ख़त्म ही नहीं हो रहा है, कब से वॉइस दे रहा है, ख़त्म ही नहीं हो रहा है। क्या करे यार, करना पड़ता है आप लोगों के लिए। तो चलो दोस्तों यहाँ पे देखो, ये जो जाली है, जाली को मैंने बैठा दिया। और बहुत सारे भाई मुझे कमेंट करके बोलते हैं भाई आप सूखा पेस्ट क्यों नहीं यूज़ करते हैं? अरे यार दरकार नहीं पड़ता यार सूखा पेस्ट यूज़ करने, ठीक है ना। हाँ सूखा पेस्ट यूज़ करने से एक बार में हो जाता है, लेकिन उतना टाइम कहाँ है, पेस्ट को सुखाओ फिर बैठाओ। जो दिन में एक दो सीपीयू का काम करते हैं उनके लिए होगा शायद टाइम, तो मेरे पास टाइम नहीं है उतना कि हम हर एक पेस्ट को सुखा के फिर यूज़ करें। अगर सूखा पेस्ट मिलता है तो बात अलग है, मुझे नहीं मालूम पेस्ट सूखा पेस्ट मिलता है कि नहीं मिलता है, ठीक है। मेरे पास तो मैकेनिक का है 183 डिग्री पेस्ट। अभी ये रिबोलिंग करने के लिए मेरा ब्लोअर का हीट है 300, ठीक है। और यहाँ पे देखो कुछ बाहर निकल रहा है ना पेस्ट, तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, ये थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, और देखो कुछ बॉल बाहर के निकल के भी आ गया बाहर में, है ना, थोड़ा बहुत छोटा बड़ा बन गया बॉल, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं करता है। अभी काम करो, अभी जो ब्लेड है ना 15 नंबर ब्लेड, उसी ब्लेड से हर एक बॉल को लेवल कर दो, ठीक है, काट के लेवल कर दो। ये मेडिसिन दुकान में मिल जाएगा 15 नंबर ब्लेड, ठीक है, इसी ब्लेड से, क्योंकि ये सर्जरी ब्लेड है, इसी तरह इसको साफ करो, ठीक है। अभी दोबारा वही पीपीटी पेस्ट डाल दो 183 डिग्री। अभी ये फाइनल बार होगा, ठीक है ना। अगर दोबारा करने के बाद में भी आपका मन में डाउट लगे कि भाई ये छोटा बड़ा हो रहा है, तो फिर और एक बार ब्लेड से हाँ, साफ करके फिर से दोबारा पीपीटी पेस्ट लगा के करना, ठीक है। तो वही सेम प्रोसेस 300 हीट। अभी ये लग रहा है परफेक्ट, है ना।
अभी एक बार इसमें फिर से ब्लोअर यूज़ करेंगे 300 हीट में रख के, ठीक है। ब्लोअर से इसलिए हिट करना है क्योंकि जब हम आईसी के ऊपर में प्लेट को बैठाते हैं उस टाइम हम लोग इतना श्योर नहीं होते कि परफेक्ट एरिया में ही बॉल बन रहा है, है ना। थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है, लेकिन हम लोग को माइक्रोस्कोप में भी सही से नहीं दिखता है। तो इसके वजह से दोबारा ब्लोअर से हिट करना है, तब जाके ये जो बॉल है ये अपने एरिया में बैठ जाता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो इसलिए दोबारा हिट करना पड़ता है। तो अभी करते हैं रैम को रिबल, है ना। अगर अच्छा से साफ नहीं होता है तो फिर साफ कर लीजिए, मेरा तो अच्छे से साफ नहीं हुआ है तो इसलिए दोबारा कर रहा है। ब्लेड यूज़ करना है पतला वाला, ठीक है ना, मोटा ब्लेड यूज़ मत करो, ठीक है। वही सेम प्रोसेस रिवॉल्व करने का टाइम में 183 पीपीटी पेस्ट और ब्लोअर का हीट 300। कहीं पे गलतियाँ हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलना, ठीक है ना, क्योंकि आप लोग कमेंट करने से मुझे कुछ समझ में आता है कि हाँ भाई मैंने यहाँ पे गलती किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करते रहो, ठीक है, हर एक वीडियो पर, हर एक काम में। और रिवॉल्विंग करने का टाइम में यहाँ पे देखो कितना अच्छा लगता है ना, धीरे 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 करके बॉल बन रहा है, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। इसका साथ खेलो।
इसके साथ खेलो, इसको अपना खेल समझ के काम करो, ठीक है ना, तब जाके आपका काम सक्सेस होगा। अगर आप परेशान होके कर रहा है कि मुझे नहीं ये करना है करना है, तब तो सक्सेस नहीं होगा। आप इसका साथ खेलो, जितना खेलेगा उतना सक्सेस होगा, ठीक है ना। ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना है। तो अभी सीपीयू रैम दोनों रिबॉल हो गया है, है ना। अभी हम लोग फटाफट पीसीबी में डाल के देखते हैं। तो इसमें भी सेम एक बार ब्लोअर से हिट करना है। और मेन बात मेन बात क्या है, आपको कहाँ पे चेक करना चाहिए, है ना, क्योंकि आपने रैम को तो रिबॉल कर दिया, सीपीयू को रिबॉल कर दिया, अभी क्या पता भाई ये ऐसी सही है क्या ख़राब है, ख़राब भी हो सकता है, है ना। ये जो ऊपर का जो रैम है ये इतना जल्दी ख़राब नहीं होता है, ठीक है। ये नीचे का सीपीयू ही ख़राब हो जाता है, क्योंकि हम लोगों का कुछ गलती का वजह से, जैसे मोटा ब्लेड यूज़ करना, ज़्यादा प्रेशर दे के आईसी को निकलना, ठीक है ना। तो यहाँ का एक कैपेसिटर निकल गया है और नीचे का तीन कैपेसिटर यानी चार कैपेसिटर, इसको हम लोग को फिर से दोबारा लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आईसी का एरिया बिल्कुल अच्छा नहीं दिख रहा है, तो इसलिए दोबारा थिनर से साफ कर रहे हैं ना। अभी सही है, बिल्कुल सही है। तो अभी इसमें जो पेस्ट यूज़ करेंगे ये U V two two three है मेरे पास। ऐसा बात नहीं है कि मेरा ही पेस्ट को यूज़ करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है ना। इसमें थोड़ा सा लगाना है, ज़्यादा नहीं।
ठीक है। और ऐसी जो है ना, इसको सही से बैठाना है। थोड़ा टाइम लगे, लगने दो, लेकिन बैठाओ सही से। सही से बैठ गया भाई? हाँ, मुझे तो लग रहा है सही से बैठ गया। ये कैमरा का लेंस लेकिन मस्त है, है ना, क्लीन आ रहा है पिक्चर। और अभी जो हीट है मेरा ब्लोअर का, ये क्विक का ब्लोअर में मैंने रखा है 340 हीट, ठीक है। अगर आपके पास में चाइनीज़ ब्लोअर या तो दूसरा तीसरा ब्लोअर है, आप लोग 330, 335, 340 रख के देखो यार, ऐसा बात नहीं है कि वही रखना पड़ेगा। जब आप लोग आईसी निकालेगा बैठाएगा ना, तब समझ में आ जाएगा कितना आईसी कितना हीट में आईसी निकल रहा है, कितना हीट में बैठाने से लग जा रहा है, ठीक है ना। लेकिन ज़्यादा हीट देने से तो आईसी ख़राब हो जाता है, ज़्यादा हीट नहीं देना है, 380 से ज़्यादा हीट मत लगाओ, ठीक है, नहीं तो आपका आईसी ख़राब हो जाएगा। तो अभी चेक कहाँ पे करते हैं, है ना, हमने सीपीयू को लगा दिया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो कैपेसिटर का जगह है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे इस दोनों जगह में हम लोग चेक करेंगे। अगर यहाँ पे शॉर्ट देखता है, 10-15 रेटिंग आ रहा है, तो आपका फ़ोन ज़िंदगी में नहीं बनेगा गारंटी का साथ, क्योंकि आपका सीपीयू शॉर्ट हो गया, इसलिए यहाँ पे रेटिंग आ रहा है। किसी किसी फ़ोन में फुल शॉर्ट आ रहा है, किसी किसी फ़ोन में 10-15 रेटिंग आ रहा है। अगर इस तरह रेटिंग आ रहा है तो आपका फ़ोन ज़िंदगी में नहीं बनेगा, गारंटी का साथ लिख दिया मैंने। अगर यहाँ पे 250 का ऊपर में रेटिंग आ रहा है, वो भी रेटिंग कैसे चेक करना है, मीटर का जो माइनस वायर है वो रखना है ग्राउंड पर और प्लस वायर से चेक करना है इस पॉइंट पर। यहाँ पे देखो 480, 490 इस तरह रेटिंग आ रहा है, यानी ये सीपीयू बिल्कुल ओके है, ये सीपीयू बिल्कुल ओके है, इस सीपीयू में प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। समझ गया मेरा बात को? यहीं पे चेक करो और कहीं पे चेक करना नहीं पड़ेगा आपको, आपको एमएमसी निकालना नहीं पड़ेगा, आपको पावर आईसी निकालना नहीं पड़ेगा, ठीक है। सीपीयू को बैठाओ और यहाँ पे जो दो कैपेसिटर मैंने दिखाया आपको उसी में चेक करो।
अगर इसमें शॉर्ट आ रहा है तो आपका फ़ोन नहीं बनेगा, फिर आप उसमें टाइम इन्वेस्ट मत करो, ठीक है। मेरा बात समझ गया आपने। अगर इसमें शॉर्ट नहीं आ रहा है, 400, 500, 300 जैसे रेटिंग आ रहा है, तो फिर हाँ आप दूसरा तीसरा काम करके देख सकता है, ठीक है। ये रैम जहाँ पे लगेगा ना, यहाँ पे देखो कुछ बॉले ऐसा लग रहा है कि छोटा बड़ा हो गया, तो इसको साफ करने जा रहा है। तो हम ज़्यादा हीट नहीं देना चाहता है, ज़्यादा प्रेशर क्रिएट नहीं करना चाहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि मेरा सीपीयू जो है ये बिल्कुल ओके है और सही से लग गया है, तो इस इसलिए हम ज़्यादा इसमें प्रेशर नहीं देना चाहते हैं। अभी इसी में ही बैठा देगा, ठीक है ना, बैठ जाएगा मुझे लग रहा है, हाँ बैठ जाएगा। थोड़ा सा साफ करके फिर बैठाते हैं रैम को, ठीक है। हाँ हो जाएगा, बिल्कुल ओके है। तो आपने देख लिया कहाँ पे चेक करना है, है ना। तो अभी जो नेक्स्ट टाइम वीडियो लेके आएगा X3 Pro या तो इसी आईसी के ऊपर, तो फिर आपको आईसी में कहाँ पे चेक करना चाहिए ये लेके आएगा, ठीक है। क्योंकि ये तो काफ़ी लंबा प्रोसेस आगे हो गया है ना, आईसी को साफ करना, reball करना, बैठाना, बहुत ही लंबा प्रोसेस है। तो आपको बहुत जल्दी मालूम चल जाएगा आईसी निकलने का तुरंत कि आईसी मेरा सही है कि नहीं है, है ना। थोड़ा सा वेट करो। तो अभी तो इतना मालूम चल गया आपको कि हाँ भाई यहाँ पर चेक करने से मालूम चलता है कि मोबाइल बनने का लायक है कि नहीं, है ना। क्योंकि मैंने देखा मेरे पास में इतना सारे फ़ोन आया है Poco X3 Pro का, जो दूसरा तीसरा ने ट्राई किया, सीपीयू तो शॉर्ट हो गया, इसका वजह से वो लोग क्या क्या नहीं किया। वो लोग पावर आईसी को निकाला, एमएमसी को निकाला, मतलब बहुत सारे आईसी को निकल के चेक किया। अरे भाई आपका सीपीयू शॉर्ट हो गया है तो फिर ये सब काम करने का क्या दरकार है ना। तो उन लोगों को पता नहीं चलता है कि सीपीयू अच्छा है कि नहीं है, तो ऐसा मत करो। अब इसे अब लोगों को मालूम चल गया होगा कि भाई सीपीयू सही से निकल गया, सही से बैठ गया, सीपीयू अच्छा है नहीं है, हर एक चीज़ आपको मालूम चल गया है ना। एक कैपेसिटर में चेक करने से मालूम चल जाएगा आपको आपका सीपीयू अच्छा है कि नहीं है।
तो दोस्तों परफेक्टली बैठ गया है, देखो। अभी क्या करना है, यह का जो कैपेसिटर है इसको दोबारा लगाना है और नीचे का कैपेसिटर को लगाना है, ठीक है ना। पुराना आप किसी भी मदरबोर्ड से निकल के लगा दो, सीपीयू का आसपास का कैपेसिटर को निकल कर लगा दो, ठीक है, छोटा छोटा कैपेसिटर को। दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि दूसरा मदरबोर्ड से मुझे निकलना पड़ रहा है, ठीक है ना, कैपेसिटर को, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। आप लोग चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा स्किप कर सकता है क्योंकि मुझे दिखाना है लाइव आपको, इसलिए हम स्किप नहीं कर सकते। आप लोग चाहे तो स्किप कर दो। और एक एक घंटा लेक्चर मारना भाई बहुत ही मेरे लिए तो बहुत ही बड़ा है, एक एक घंटा लेक्चर मारना, बाप रे बाप, करना पड़ रहा है आप लोगों के लिए, क्या करें। आप लोग काम सीखने जाएगा अच्छा बात है, जाओ, लेकिन मेरा कहना यह है, एक बार आप लोग जहाँ पे भी काम सीखने जा रहा है ना, तो जितना पैसा वो लोग लेगा उतना पैसा का एक बार टूल्स खरीदो, टूल्स खरीद के एक बार ट्राई करो। एक बार में तो सक्सेस नहीं होगा, दस पंद्रह दिन ट्राई करो। पुराना मदरबोर्ड का जो आईसीआ है उसको निकालो, बैठाओ, रिबल करो, उसका ब्लैक पेस्ट वाइट पेस्ट जो भी पेस्ट है किस तरह उसको साफ करते हैं, थोड़ा बहुत वीडियो देख लो, फिर उसी तरह आप लोग भी प्रैक्टिस कर लो। क्योंकि आप लोग जहाँ पे भी जाएगा ना, काम तो आपको ही करना पड़ेगा भाई। जिधर में भी जाओ, कहीं पे भी जाओ, काम अपना हाथों से ही करना पड़ेगा, है कि नहीं।
और आज का डेट में नब्बे परसेंट फ़ोन जो डेट कंडीशन में आ रहा है वो आपका सीपीयू का वजह से ही आ रहा है, ठीक है। और मैंने जो टीना निकाला है अभी इसका जो आसपास में देख रहा है कोई तो लाइन ब्रेक तो नहीं हुआ, तो इसको ध्यान से चेक भी करना चाहिए आपको, ठीक है। कभी कभार मैंने बहुत सारे फ़ोन को देखा है टीना निकल देते हैं लेकिन उसका लाइन भी ब्रेक हो जाता है और वो लोग ट्राई करते रहते हैं, ट्राई करते रहते हैं, तो ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे चेक करना है आपको, ठीक है। देखो अभी रैम लगाने के बाद में कितना रेटिंग आया, 300 प्लस, बिना रैम का 400 ऐसा कुछ आया था, ठीक है। एक बार देख लेना वीडियो आगे जाके। तो अभी देखते हैं क्या ये सेट ऑन हो रहा है क्या नहीं। अभी मदरबोर्ड थोड़ा सा गर्म है इसलिए ठंडा कर रहा है, ठीक है, पंप से। काफ़ी लंबा वीडियो हो गया ना आप लोगों के लिए। एक बार बैटरी को चेक करते हैं ना, क्योंकि ये सब फ़ोन में तो पड़ा रहने के वजह से बैटरी भी लो रहता है। एक बार बैटरी को चेक करते देखते हैं। नहीं, ये बैटरी चार्ज है 3.8 है, ऑन होना चाहिए। हाँ भाई, वाइब्रेटर तो हुआ है, ऑन तो हो गया, डिस्प्ले में पिक्चर नहीं आ रहा है, ऑन तो हो गया सेट। दोबारा ट्राई, सेम ऑन हो रहा है लेकिन पिक्चर नहीं आ रहा है। एक बार चार्जर लगा के देखते हैं क्या बैटरी लो है इसके वजह से ऐसा हो रहा है। नहीं नहीं नहीं, same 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 condition. Phone तो ऑन हो रहा है लेकिन डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है, ठीक है। तो एक बार मदरबोर्ड को ध्यान से हम लोग देखें क्या कहीं पे कोई छोटा छोटा जो कंपोनेंट है वो मिसिंग तो नहीं हुआ। अगर मदरबोर्ड में लग रहा है कि सही है तो एक बार डिस्प्ले को हम लोग चेंज करके देखें, ठीक है। तो मुझे ऐसा कहीं पे भी नहीं लग रहा है कि मदरबोर्ड में कुछ भी मिसिंग है, मुझे लग रहा है मदरबोर्ड बिल्कुल ओके है, ठीक है। तो मेरे पास दूसरा डिस्प्ले है, एक बार उसी को डाल के हम लोग चेक करते हैं, ठीक है, क्योंकि डिस्प्ले भी ख़राब हो सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि डिस्प्ले ख़राब नहीं होता है। सेट तो ऑन हो गया, मुझे सिर्फ यही चेक करना है क्या लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखो दूसरा डिस्प्ले में लाइट आ गया, पहले वाला डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है, सेट ऑन हो गया, वाइब्रेट कर रहा था, लाइट नहीं आ रहा था, पहले वाला डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा था।
तो कोई ना कोई डिस्प्ले में फॉल्ट होगा तो हम बाद में देख लेंगे। अभी आपको सिर्फ इतना दिखा दिया है कि सेट मेरा जो Poco X3 Pro है, मैंने किस तरह उस सीपीयू को रिबोल किया है और कहाँ पे आपको चेक करना चाहिए। मेरे से जितना हो पाया उतना आपको दिखाने के लिए कोशिश किया। तो दोस्तों वीडियो अगर कहीं पे भी थोड़ा सा आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you so much.